इस वर्स स्वतंदरता दिवस के उत्सवों में हमेशा की तरह धूमधाम नहीं होगी। इसका कारण स्पस्थ है, पूरी दुनिया एक ऐसे घातक वाइरस से जूज रही है, जिसने जन जीवन को भारी छती पहुँचाई है और हर प्रकार की गद्विद्यों में बाधा उत्पन्न की है। इस वैस्विक महामारी के कारण हम सब का जीवन पूरी तरह से बदल गया है। यह बहुत आस्वस्त करने वाली बात है कि इस चुनोती का सामना करने के लिए केंद्र सरकार ने पूर्व अनुमान करते हुए समय रहते प्रभावी कदम उठा लिये थे। इन असाधारण प्रियासों के बल पर गनी आवादी और विविद परिस्तितियों वाले हमारे विशाल देश में इस चुनोती का सामना किया जा रहा है। राज्य सरकारों ने इस थानी परिस्तितियों के अनुसार कारवाई की जनता ने पूरा सहयोग दिया। इन प्रियासों से हमने वैश्विक महामारी की विकरालता पर नियंतरन रखने और बहुत बड़ी संख्या में लोगों के जीवन की रक्षा करने में सवलता प्राप्त की है। यह पूरे विश्व के सामने एक अनुकरनी उदाहरण है। राष्ट उन सभी डाक्टरों, नर्सों तथा अन स्वास्त कर्मियों का रिणी है जो कुरोना वाइरस के खिलाफ इस लड़ाई में अग्रिम पंक्ती के योद्धा रहे है। दुर्भाग बस उन में से अनेक योद्धाओं ने इस महमारी का मुकाबला करते हुए अपने जीवन का वलिदान दिया है। यह हमारे राष्ट के आदर्स सेवा योद्धा है। इन कुरोना योद्धाओं की जितनी भी सरहना की जाए वह कम है। यह सभी योद्धा अपने कर्तब की सीमाओं से उपर उठकर लोगों की जान बचाते हैं और आवश्चक सेवाओं की उपलब्दता सुनिश्चित करते हैं। ऐसे डाक्टर स्वास्त कर्मी, आपदा परवंधन दलों के सदस्य, पुलिस कर्मी, सफाई कर्मचारी, डिलीवरी स्टाफ, परिवहन, रेल और विमानन कर्मी, विभिन सेवा परदाता, सरकारी कर्मचारी, समाज सेवी संगठन और उदार, नागरिक, अपने साहस तथा न काओं और नगर में कामकाज रुक जाता है, और सडकें सुनसान हो जाती हैं, तब अपने अथक परिस्रम से ये कुरोना योद्धा सुनिश्चित करते हैं, कि लोगों को स्वास्त सेवाएं और रहत, पानी और बिजली, परिवहन और संचार सुविधा, दूद और सबजी, भोजन और किराने का सामान, दवा और अनावस्यक सुविधाओं से बंचित ना होना पड़ें, ये अपनी जान को भारी जोखें में डालते हैं, ताकि हम सब इस महामारी से सुरक्षित रहें, और हमारा जीवन तथा आजीविका दोनों चलती रहें.